Hello friends, welcome to Beena's Kitchen. आज हम बनाने वाले बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चीज़ी सा नाश्ता। इस नाश्ते को आप सुबह के Breakfast में खा सकते हैं, शाम के नाश्ते में खा सकते हैं। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा चीज़ी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये टेस्टी सी नाश्ते की रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम स्टफिंग बना लेते हैं। तो स्टफिंग बनाने के लिए हमने यहाँ पे पैन में एक चम्मच ऑयल को गर्म कर लिया है और एक छोटा कटा हुआ प्याज हमने इसमें डाल लिया है। प्याज को हमने लंबे शेप में काटा हुआ है, इसे करीब एक से डेढ़ मिनट के लिए हमने फ्राई कर लिया है। और अब हम इसमें डाल लेते हैं उबला हुआ आलू। तो आलू को हमने अच्छी तरह से बॉईल करके मैश कर लिया है। दो मीडियम साइज़ के आलू का हमने इसमें यूज़ किया हुआ है। अच्छी तरह से हमने इसे मिला लिया है। तो अब हम डाल लेते हैं इसमें आधा छोटा चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग या मिक्स हर्ब्स, जो भी आपके पास हो उसका यूज़ कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच हमने चिली फ्लेक्स डाल लिया है। स्वाद अनुसार नमक डाल लेते हैं। अगर आपके पास पिज़्ज़ा सीजनिंग और चिली फ्लेक्स ना हो तो आप अपने पसंद का कोई और मसाला डाल सकते हैं, पर इन मसालों से जो इस नाश्ते का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो इन सबको अच्छी तरह से हमने मिला लिया है। अगर आपके पास स्वीट कॉर्न हो तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। दो चम्मच हमने यहाँ पे उबले हुए स्वीट कॉर्न डाल लिए हैं। धनिया का पत्ता काट करके डाल लेते हैं। एक चम्मच नींबू का जूस डाल लेते हैं। नींबू के जूस से ये जो नाश्ता है वो बहुत ही चटपटा और टेस्टी बन करके तैयार होता है। तो अब इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। नींबू डालने के बाद हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना होता है। तो अब हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, तो इसे अब हम साइड में रख लेते हैं। आटे को हमने पहले से गूँथ करके रख लिया है। ये वही आटा है जो हम रोटियां बनाने के लिए यूज़ करते हैं। आप चाहें तो इस नाश्ते को मैदे से भी बना सकते हैं, पर हमने इसमें इसे हेल्दी बनाने के लिए आटे का यूज़ किया है। तो जैसे नॉर्मल हम रोटियां बनाते हैं उसी तरह से हमने इसे तैयार कर लिया है और इसे बेल लिया है। तो इसे हमने थोड़ा सा छोटा शेप में ही रखा है और अब हम इसे सेक लेते हैं। तो इसे बहुत ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, हल्का इसे कच्चा पक्का ही रखना है क्योंकि हम इसे बाद में भी पकाने वाले हैं। तो यह इसी तरह से हम रोटियों को पका करके तैयार कर लेते हैं। तो अब हम इसमें कुछ सॉस लगा लेते हैं। तो आधा छोटा चम्मच हमने इसमें शेज़वान सॉस लगा लिया है और एक चम्मच हमने इसमें टमाटो केचप लगा लिया है। अगर आपके पास शेज़वान सॉस ना हो तो आप सिर्फ टमाटो केचप का यूज़ कर सकते हैं। अच्छी तरह से इसे स्प्रेड कर ले इस तरह से।
टमाटो केचप का जो टेस्ट है वो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है, तो आप इसमें चाहे तो धनिया की चटनी का यूज़ कर सकते हैं अगर टमाटो केचप यूज़ ना करना चाहें तो। और अब हम इसमें डाल लेते हैं चीज़। तो आपके पास मोज़रेला या प्रोसेस जो भी चीज़ हो आप उसका यूज़ इसमें कर सकते हैं। और जो आलू का स्टफिंग हमने बनाया था ना, उसे भी अब हम डाल लेंगे इसमें। तो ये जो सारे स्टफिंग्स है वो हमें आधे रोटी में ही डालना है, पूरे में नहीं डालना है। और अब हम इसमें फिर से चीज़ ग्रेट कर लेंगे। चीज़ डालने से बच्चों को ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है, तो चीज़ अपने हिसाब से आप थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। तो अब हम इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं, ये देखने में कितना लाजवाब लग रहा है। खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। तो इसी तरह से हम बाकी के भी नाश्ते को बना करके तैयार कर लेते हैं। तो ये हमने यहाँ पे टमाटो केचप लगा लिया है और अब हम इसमें शेज़वान सॉस भी थोड़ा सा डाल लेते हैं। तो सॉस अपने हिसाब से आप थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब चीज़ डाल लेते हैं। और चीज़ से तो इसका टेस्ट जो है वो बहुत बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और अब इसमें हम आलू का मसाला डालेंगे और फिर से उसमें चीज़ की एक लेयर डाल देते हैं। और इसी तरह से हम बाकी के भी नाश्ते को बना करके तैयार कर लेंगे। और इतने स्टफिंग से हमने चार टारकोज यहाँ पे बना के तैयार किए हैं। तो अब हम इसे चलते हैं सेकने के लिए। तो इसे हम सेकने के लिए पैन को अच्छी तरह से पहले गर्म कर लेते हैं। और पैन में हमने डाल लिया है एक चम्मच ऑयल और इसका टेस्ट और बढ़ाने के लिए हमने यहाँ पे एक चम्मच घी डाल लिया है। घी या बटर का आप यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि इस नाश्ते का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। और लो फ्लेम पर हमें इसे पका लेना है। बिल्कुल धीमे धीमे आंच में ये पकेगा तो बहुत ही अच्छा क्रिस्प बन करके ये तैयार होगा। तो इस तरह से हम इन रोटियों को इसमें रख लेते हैं तवे पे। और जब ये अच्छी तरह से एक तरफ से सिक जाएगा तभी हम इसे पलटेंगे। तो ये देख सकते हैं चीज़ जो है वो भी बहुत ही अच्छी तरह से मेल्ट होने लगा है। ये देखिए चीज़ भी मेल्ट हो रहा है और ये धीरे-धीरे अच्छी तरह से क्रिस्प भी होते जा रहे हैं। तो बीच-बीच में अलटते पलटते बिल्कुल अच्छी तरह से क्रिस्प करके हम इसे पकने के लिए रख देते हैं। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, ये कितना कलरफुल और कितना ज़्यादा क्रिस्प हुआ है ये। ये देखिए चीज़ भी इसमें बहुत ही अच्छी तरह से मेल्ट हुआ है। बहुत ही ज़्यादा ये डिलीशियस बन के तैयार हुआ है। बहुत ही कलरफुल और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारा नाश्ता बन करके तैयार हुआ है। और हमने इसे गेहूं के आटे से बना लिया है तो बहुत ही ज़्यादा ये हेल्दी भी है। तो गेहूं के आटे से बनने वाला हमारा टारकोस बन करके तैयार हो चुका है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बटन ज़रूर दबाएँ।